हलो फ्रेंड वेलकम टो में यूटू टेर्ल में सुभी भीवे कि मैं आप सभाव का अफट से बहुत-बहुत स्वगत करते हो। दोस्तों कि जैसा पता कि आज समें जमेंेटरी का क्लास से स्टार्ट करने वाले हैं बैसिक कॉंसेट से देखेंगे जो मैंटिक का परला क्लास आज हम देखें गाल देखें गैज बेसिक कंप से मतलब बेसिक चेप्टर आपका है इसका नोट जैसे से पढ़ाएंगे दुस्तों, उसका नोट तैयार करते जाएगा चुकि जैसे Line Angle पढ़ इसका यूज हम आगे करेंगे, ठीक है? Line Angle पढ़ेंगे, Trangle में भी जो भी थोई होगा, हर जगा यूज होता, इसमें क्या होगे एक दूसरे से रिलेट होगा जो भी थियोरी बनेगा एक दूसरे से रिलेटर होगा तो आपको रेग्रार वीडियो देखना है शुरू से लेकर आन तक देखना है ऐसा नहीं कि पंसमर्ण देख लिए दसमर्ण देख लिए ऐसा कुछ नहीं जब लाश्ट इन तक देखना है ताकि कोशन भी बने आपसे और कोई दिक्कत कोई प्रेसानी भी नहीं हो ठीक है और इसके लावा जिदे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राब कर लिए बगलम बेल लेकर उसको भी क्लिक कर लिए इसके लवा एडवांसमेट का पूरा का पूरा पीडियाप हमने टेलिग्राम चैनल में अप्लोड कर दिया है आप वहां से आप डॉनलोड कर सकते हैं जो भी फ्राइस होगा वहां पे आपको मिल जाएगा ठीक है तो सबसे पहले बात है कि आपको पढ़ना कैसे है वह सबसे बहुत मैंने रखता है दोस्तों कि पढ़ना आपको कैसे जो मिल इसका टॉपिक वाइस पढ़ाएंगे ठीक है पहला बात उसके बात सेवंध फेस का जितना भी एक्जाम हुआ पहला फेस से लेगे सेवंध तक का उससे हम क्या करेंगे टॉपिक हो जाएगा ठीक है उसके बात कुछ एक्स्टा करवानेंगे ताकि एक्जाम में आपको कोई भी कोशन ने चुटे चाहिए कोशन पुछे चाहिए दो कोशन पुछे और ध्यान लिखेगा दोस्तों की पूरी वीडियो मतलब पूरा जितना भी टॉपिक बताएंगे सारी ट हम रिखेगा इसको कोपी में आपको नोट करना होगा आप डेली कोपी में नोट बनाएए और आगे आप देखते जाए एक बार दो बार वीडियो देखिए कोपी को नोट को समझे कोई दिक्कत है कोई फ्रेस्टा नहीं तो हमें कमेंट के मद्याम सब पोश्चते हैं फिर क्या हो सकता है अब आप नोट बनाएए ना आपको 100% कल आपको इटमेटी क्लियर हो जाए अब दिखे सबसे पहले क्या है कि इसको हम पॉइंट करते हैं यह जैसे यह पॉइंट हो गया अब देखे यहां पर जैसे यह हम यह घिच लिए एक इरो इधार दी अब एक लाइन यहां पर घिच हैं और एक यह गिच देते यह तीनों मेंटिक्स हैं इसको हम रेखा ठीक है इसको का करते हैं लाइन के अब रा सकते हैं तक यहां ऑपको जाएगा अब बढ़ा सकते हैं अब दिखे इसको क्या कएगे यह है, आपको दिखे किया है। अब किया है। अब कुछ नहीं है। इसका मतलब होगे इस साद की यहीं तक र gland रहेगा इस ऐरो पर आगे बढ़ा सकते हैं। इस वाले आगे इन न can 보न एक यह है तो आगे बढ़ा ऐना सकते है। यहां झाए सकता है इसको हम कहा है को रहेंगे मतलब की चाहां से आगे सकता है पीछे नहीं जाएगा आगे सकता है अब देंगे इधर अर्य को तप्लिए स्केस्ट काओ ओगिया इसको क्या कहीं इसल से माल के दिए एक शेंट रिए यह तना को दर्मां चाही शेंग ईनल यह को फिक्स वेशन अब हम आते हैं आगी के तड़फ ठीक है आप दिख।ĩंद का यहां पे लाइन क्या होगा ठीक है जैसे लाइन होगी है और ऐसे आपको गार्ट कर सोढ़ क्रोश करेगा तो इसको हम कहते हैं क्या करेंगे Intersecting intersecting line का का काँएंगे intersecting line होगा यह दूस्तों यह वो जाएगा आपको intersecting line ठीक है यह एक उसे को cross करेगा light तो यह आपका intersecting line का लाएगा इसके बाद आते है यह line एक line एक arrow यह line एक line यह हो गया इसको कहेंग हम parallel parallel मतलब लाइन वो कह लेगा को समान हो यहां मिद्व कोका यह बिच के दूरी हर जगा, क्या होगा इसको हम करेंगे concurrent क्या करेंगे concurrent line कहेंगे इसको क्या करेंगे आप लगते हैं ट्राण्वर्स ट्राइब जैसे मान के चले कोई तो लाइन है एक लाइन ऐसे हो गया दोस्तों अब लाइन है इसको अब लाइन ह segment से करों एक लाइन है तेक्स लाइन एक लाइन है और ये जए यहाँ स यह को प्रतिचेद करेगा इस लायन को हम क्या करेंगे ट्राफ बर्सनलायन कटेंगे-ध। प्रति-छेदी रिखते हैं इसको क्या करता एंपोदा तो हम इसको क्या करेंगे को समांथर रेखा... इसको समामते रेखा हो गया, यह transversal line हो गया, आपको जब दो parallel या unparallel हो line, उसको कोई रेखा परती छेद करता हो, उसकी परती छेदी रेखा गहेंगे, या थो transversal line गहेंगे, यह थोड़ सा basic था, line के बने में, अब आते हैं, angle के बने में, यह भी angle आपको जानना जोड़ी बने में, आपको ऐसे मोना, anticlockwise, anticlockwise में मतले हैं, यहां तब मुड़ा आप यहां से एक, यह यह बना बना दोस्तों यही आपको angle कहला है, यह थे पहला है, यह अपको main हो गया, यह main line segment हो गया, आप इसको anticlockwise से खुमेंगे यह आपको जो बनेगा, यहां तक मलगा, यहां बहुत है यहां तक यहां तक जाएंगे घुम फिरके यह वी आपको थीटा होगा तो इस तरह समझाएंगे ठीक है Anticloak की तरफ हम जाएंगे तो यह आपको क्या हो जागा अपको थीटा का लाएक क्लिगर यह कोई दिकत नहीं है अब आते हम इसमें होन कोन सा angle जो होता है क्या था अपको Happy होता है क्या है ता नियोन कोण है अविक क्या होतार कुण को होता होता है क्या होता है यह बना जाद जोघ्टण का we 0 और 90ड़ी के बीच में होगा तो आपको कोन कालाए रहा है कि यहांपे जीरो से बड़ा और 90 डिगरी से मैं चाहिए आपको छोटा होणा चाहिए आपका क्या कहलाएगा एक्ष़फ आंगल कहलाएगा आप देखें यहांपे समझेे कि कैसी होगा जैसे 0 से बड़ा हो गाया चाहित भीच में व गया आपको पता ही है राइट अबिक आपको पता ही है राइट एगल क्या होता है मतल्ब जिसुक्ता महलगा अव्य थीप्ड होके ती थीटा इधर से इधर से लिजाना पार क्या हो गापको पूरा पसल गया संपयों Te cou अब आते हैं अगला अगला कॉछ शां है आपको एक्विट के राइट हो गया, आप आते हैं अप्ट्यूस एंगल, ठीक है क्या हो गया अप्ट्यूस एंगल देखते हैं आप नोट करते जाना है। आपका 90 degree से बड़ा और 180 degree से छोटा होगा, मतलब, 90 degree से बड़ा और 180 degree के छोटा होगा, वो आपको क्या कहलेगा कोब्यूजिए जेंगिल कहलेगा? तो theta common किसके किसके विस भःणी करिएगा ये, 90 और 180 के विस भःणी करिएगा. अब आते हैं, 14. अब 14. यह मनतर के इंगल बनाएगा यह 180 psychology और दोनों का यह कितना होगा अब आते हैं आगे हैं अंब आते हैं reflect संगिल एक होता आपको reflect संगिल आपकोабот आपको रखे संगिल आपको आपको सबुस्स एक्सी डीपि questi डीटरी से पारा सोथा होगा और ती सु साज इढ़िएवा झोंटा होगा थोडा फ्यानद्ट 2007 अबेशी केस आ चंपिज़ोडना ज़रूरी है कभी एकजामी जोरत पढ़ेगा अपको एसे जोरत पढ़ेगा ही complete इसके चारो ओर से हम यह कुछा जाए कितना होता है कितना होता है06 जो सबीCrowd यूग cry इस सब्सक्राइब को dat यह सभी का योग जो होगा कितना होगा इसके द। प्लस थीटा थीर प्लस थीटा थिरी थीटा थीटा झाल प्लस फोल ब्रावर कितना हो जाएगा और को तें सौ सेठीडी और क्यों बनेगा किक अब आगे देखते हैं अगे से कुछ देख लेते हैं आप आगे बरते हैं complementary angle क्या होता है कि यह जो इंगल होगा यह आपको दो कोनो का योग कितना होना चाहिए जैसे कितना या नगल हो गया को इसी के बीच में ते एक लर्य यह घर एक लेखे थिता और रेसी अधीच तो हो कि अब आते हैं है इसी माता कू सपर्म यसको करते हैं संपलियम्डरी मेंटमेंटरी मेंट मुद्थ हो था आपको Sam caller 8 को है जिन दो कोनों का युग आपको 702 होगा तो किसा रहां चाहिए यह सब्सक्राइब क्या कहलागा आपको supplementary angle कहलाएगा आगे पड़ते हम इंपोर्टेंस अब है देख लेना है ताकि आपको exam में मतलब जो भी कोशन आपके हम देखेंगे ताकि वहां पर आपको कोई समझने में कोई problem नहीं हो इसको note करते जाएगा आपको आसानी हो जाएगा समझने में अब आ समझना है जबी यह ज दोनों ऑलत आपको आशनी कोन या रिख हैख झाल आपको एक सिर्स और रोड़ गृड़ Eachis क ऑलाईर अब कि चिर्स आपको इन्हों सेबड़ा कहले में यहींक्ता प्रावर, डोपी काêsंगै में यहीं चाहिए डीस幕 है, सब्सक्राइब बार यहीं सब्सक्राइब और में के लिए यह साई आपको क्या होगन हो गया इससे यह आपको क्या करना होगा येह सब्सक्री कि अगया बड़ते हैं कि वर्टिक न से घुन हैं मैं जोन रहे हैं भटिकनि अपसीट एंगिल वcemos, यह थीटा वन हो गया यह थीटा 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 फोर हो गया इसमें क्या होता कि बर्टेक्ली आपोजिट का जो हिंदी होता है वोगाइब आपको शिर्षा भी मुख कौन होता है क्या होता आपको सिर्षा विमूग कुन होता है आप इसमें देखे क्या है कि इसमें आपको अपोजिट भर्टेकली अपोजिट इंगल कहा जाता है इतना यह बेसिक थापका इसको आप नोट कर लिजिए अब आते हैं अपको कहा पुछा जाता है जाना सो कौौश्टन नहीं पुछा जाएगा आपको किक देखे इस यह क्या है कि इसका जोर्ट आपको ठोड़ें आगे जैसे ट्रेंगल पढेंगे और सेटी कुस्टे में भा चलिए अब देखते हैं हम परतिछेदे रखा जब कोई पैललर लाइन को कोई एक रखा पतिछेद करता हो तो उससे सवाला को यहां से पुछा जाएगा तो आपको यहां पे क्या आपको MBBI है यह आपको धियान रखना ठीक है यह MBBI है ठीक है इसको हम पढ़ेंगा अच्छे स आपका पैललर लाइन है जैसे मान करें एक इसको तीर आट करोफिया च्छे साथ मोसागरेंगे जब मतला आपका पैललर लजर नहीं हो गया अब यहां से क्या क्या एंगिल आपको देखना है सबसे पहले हम आते हैं को यहां प्रेस्पर्स्पोर्णिंगल ठीक है यहाँ पर देखतेंगे एक corresponding angle जो होगा इसको हिंडी में कहते हैं आपको संगत कौन यहाँ पर देखना हैं कि इसमें कौन सा angle किसके बराबर होता है यह ज़रूरी है अब जिसमें संगत कौन कौन होगा जिसे दो हो गया इसका संगत कौन हो जाएगा च्छे दोनों क्या होगा आपको बराबर होगा कौन दे बराबर क्या हो जाएगा कौन च्छे हो जाएगा इस उसके बात क्vä्म साथ या इसी को क्या करеंगे हैं इसी को क्या कर दिखते हैं का पॉ-ન स्वनिंग की लोगा है यंगिल था है। आइल्टर नेट इंटेडियर एंगिल का मतलब होगि आपको सबसंदी है यह क्या हो लुगा हो क्षैज यहां पूंको विद्धुरा नाम्धों कोड़ाइबी कार तकार वायवस पूंड़ाइब दुसरा होगया है अब तिस्रा के आते हैंी कि पर टैक से बर्टेकर लिब के लिए खुल आप जिटेंगर अभी तुरद आप emphasis यह लाइन लैन क्रोस कर रहा है विसमेंगा है यह साथ हो जाएक कॉन आट हो जाएगा यह हो गया है एक फिकर होट रोग कर लेते हैं ताकि फ्रेस हो जाएगा देखने में आसाम लगेगा एक, दो, तीन, चार, पांक, छे, साथ यह एंगिल कमान मने हैं यहां पर बर्टेबिया पोजिटिव होगे चौथा देखते हैं ठीक है चौथा देखेगा चौथा भी आपका इंपोर्टेंट है इसमें क्या होता है कि सम अप इस इंटेरियर एंगिल अप इच साइड ठीक है सम अप इंटेरियर एंगिल इंटेरियर एंगिल ऑफ इच साइट यह इंपोर्टेंट है इसको याद रखना है क्या है कि इसमें देखें इंटेरियर एंगिल एक यह हो गया और यह हो गया इस साइट का है तो इस साइट का दोनों कोनों का यूग आपको एक सोस्तिटी पुण पॉन पांच कितना हो जाएगा आपको 180 साइड यह सम आप इंटेडियर आइंगल कितना हो जाएगा आप आते हैं एक पांचमाद देख लेते हैं ठीक है बस इस इस आपका हो जाएगा सारा बस इतना ही तक उसे कुछ देखना भे नहीं है, ठीक है, Alternate exterior angle. Alternate exterior angle. तो कौन angle होगा बराबर? exterior एक हो गया और यह क्या हो जाएगा? आपको एक 8 हो जाएगा. यह दोनों क्या हो जाएगा? आपको बराबर हो जाएगा? एक कौन दो और कौन आपका साथ? जो बहार वोलाएंगेल होगा उल्टा जिसे दो का सामने नहीं होगा उल्टा वो भी बहार में 2 भी बहार है साथ भी बहार है ब्राबर ब्राबर या हो जाएगा कुन 2 ब्राबर कितना होज gadget हो अपका यह आपको इतना थेयोरी था इसका इससे रिलेटेड कोश्टन बने अगा ठीक है एक बार फिर से हम रिभाइज कर देते हैं कैसे कैसे कोशाएंगी क्या करना आपको ठीक है एक लाइन आप गिष देजी ऐसे हम लाइन गिष लिए ठीक है अब देखें यहां पर इसकर दी है आप देखें सिर्धियान रिखना है कि यह इंगिल यह इंगिल का योग कितना हो तो 180 होता है यह इंगिल यह इंगिल क्या होगा बराबर होगा यह इंगिल यह इंगिल ये कौन ये कुन आपस में ब्राबर होगा ये कौन और ये कुन संगत कउ मतब ऐल वन्हों हों ये इंगिल ये वर छक हो ही ये उनर आप barn यह बहार में यह बहार में यह आपको उल्टा होना चाहिए यह यह नहीं यह आपको संगत कुन करलाएगा नहीं तो ठीक है यह इतना थियोरी है अब हम कोश्ण की तरफ बहते हैं सबसे पहले हम और वे कोश्ण को देख रहते हैं फिर इससे पहले जो ग्रूब डी का या रेल्वे का जो ग्रूब वह था उसका कोश्ण देखेंगे और एक बार जरूर आपको कोई प्रेस नहीं नहीं है दिक्कत होगा तो हमें यह आपसे कमेंड कमादे अजर पूछ सकते हैं यह आपको कम सकम जो दिखेंगे आपको डी है तो X का मान क्या होगा ये इंगल आपको फैस्टिभी तो जो मेंटी में एक बात ही हम लेखेंगा जैदे आपको लाइन की सकते हैं इस में कोई रिस्ट्रक्षन नहीं है यहां पर देखें क्या पॉला है कि यह लाइन पर लेला है इसको यहां तक коман ins circularly Ilanying Conway आधे दीक्ःत नहीं है कि आप यहां इती है इंदी भी बढ़ा सकते हैं दीगे आप你 habe अब के तेस होगी यह इंगिल पता हो जाता हए इस इंगिल पता चल जागा जूकि तिर्गज का तेलों को कुटे हो पता है हमको यह एंगल चाहिए ठीक है यह एंगल चाहिए तो यह एंगल ने काने के लिए इसका रिलेशन से पता चलेगा ठीक है अब ही क्या बात है थे जब यह लाइंट परल्लल होते हो यह आपको corresponding एंगल यह एंगल क्या होगा फूर्फाबर होगा ठीक है हम सब तरीके सब को दिखा देते हैं यह जदी 122 होगा यह कितना होगा अलठा होगा कैसी में दुनों जोड़कर घटा देंगे कितना हो जाएगा 8 heart कितना होगे इसका दूसा थरीका होगे न हम देख लेए आप देखें एक लाइन यहाँ सकीश लेते हैं यह कितना 112 होगा एक तिर बोज यहां से यहां लिचले के तिर्वुज बन गया भट्रे के लिए फोट यह एक सोबाईस होगा अभी क्या पैता है तेकि अंता कुनों को योग मतलब एक ही साइट का अंता कुन का यह तो यह कितना हो जाएगा अभी तुरुद पता यह तेक तुला मुझत आपक को चोड़ा सी बजागा आपका मायंड जहां सेट अप करें जहां फास्ट टाइम एटम करें वैसे बनाई कोई ज़रवत नहीं आपको ऐसे ही बनाना है आपको जो एंगिल से जहां से जिस्ट होता है वहां सा बना सकते हैं को अगला कोशन को देखिए कि आक्रिती में A B और C D समांतर है A B और C D क्या समांतर है यह सी बार कोशन आपका आर्ट क्यार दोड़े कि सिप्टू का कोशन है देख सकते हैं आप है और आप इंटिपिसी कहीं है यह कितना होगा आपको 100 डिग्री दिया हुआ है तो पुछा कि कौन A B का मान कितना होगा यह एंगिल मान कितना होगा एक थोड़ा सा फिकर यहां पर डॉप कर लेते हैं ताकि आपको बड़ा फिकर समयने में कोई प्रिसान है नहीं हो ठीक है यह बन गया आपका यह कौन कितना दिया आपको 70 डिग्री दिया हुआ है अब थोड़ा सा लाइन हम बीच में घीच लेते हैं इसे मान के चलिए हम एक पैरले लाइन होगा तो यह आपको क्रोस कर रहा है इसको क्रोस करेगा अब यहां पर धियान देने में वाले बात है कि यदि इस सत्तर होग सत्तर होगा एकांतर कूम से यह परलेलानी नहीं है यह त्रियक कर रहा है यह थीटा होगा यह थीटा इसका मतलब यह हो गया है यह दोनों ईंगिल का यह कितना होगा आपको एक सो एससे डिग्री होगा कितना होगा 180 degree होगा यह दो कॉनों का yoke 101 होगा यहाँ पर दिया हुआ है एकषो होगा तो मतलब आपको थीटा प्लस सक्तर बराबर कितना होगा आपको 180 मतलब 100 दिया हुआ थीटा कामान कितना होगा अपको 30ड हो जाएग ऑप्षट नमर के उचागा अपको भी हो जाएगा देखें कोशन कहाँगी यदि ए ओ भी एक सिधी रेखा हो तो बताएंगे दिये के चिदर में एक्स कामान कितना होगा आपको पता है कि एक स्टेट लाइन 180 डिगरी के बराबर होता है दो सभी कोन होगा यो कितना होगा 180 डिगरी हो जाएगा इसको जोड़ लाते हैं कितना हो जाएगा आपको थीरी एक्स मैनस आठ प्लस पचास प्लस एक्स प्लस टेन बराबर कितना होगा आपको 180 डिगरी के बराबर हो गया थीरी एक्स एक्स कितना होगा आपको 4X हो गया आप देखिए पचास, दस साठ, साठ मीसे, र गटेंगे कितना हो गया, 22 हो जाएगा, पलस, 22, बाबक कितना हो जाँका, अपको, 180 हो गया, कितना हो गया, 180 हो गया, 4X बाबक कितना हो गया, 180 में, 200 ह anarशी 22, 180 मिसे, बावन, अगला कुशन कहता है कि देगे चित्र एओ भी एक सीधी रेखा और एओ सी थी एक्स प्लस ट्विंटी इतना तो एक्स कामन कितना होगा अब यहां पी देखी क्या हो गया 5 sugnh देंगे मैने सोल हो गया बरावर कितना होगा एक सुच्छानिमें हो जाएगा काटेंगे इसको साथ दुनी चौदा साथी आठ्छी चपन्द एक सका मन कितना होगा आपको अठाइस हो जाएगा ऑप्सन नम्रापकर भी हो जाएगा कि अब यहां बहुति देखrzy के गहीं दे की तिर्भुज के को र। एक्स स्ट्री आकस से टु का मन कितना होगा तिर्भुज के तीनों का यह एकस सूर्श हो हुँता है एकस स्टरू हो कितना हो गया तिंदू पांच तिंदू पांच एक च्वह एक सब्सक्राइब कितना होगा अब दिखें सभी तीनों एंगिल का यूग कितना होता है इसको बना लेना एकस पलस कितना होगा अब बरबर कितना हो जाएगा एक सो असी हो ठीक और दो दो चार एक 5000 इम के दो क्ट पांच एक सब्सक्राइब कर डूसु इस इसको को सब्सक्राइब और अपसन ने फेरे हो जाएगा अगला question देखी क्या है कि रेखा A और B एक दूसरे के शमानतर एक कुन X का मान ग्याद करें हैं दो रेखा parallel है A और B आपको क्या है आपको ये line ये line parallel तो X का मान कितना होगा जदी ये आपको 60 होगा संगत कुन से देख रहते हैं ये 160 होगा ये वह कितना होगा आपको 160 होगा कितना होगा ये पूरे एंगिल का यो कितना होता है 180C होता है 160 होगा तो कितना होगा आपको 20 हो जाएगा answer कितना होगा option नम्रा आपको C हो जाएगा अगला कुश्न दिखेगा दिए कि चित्र में AB parallel C D Cone AB बाद 120 degree Cone ADC बाद 100 आपका D DCEM बतार ये इंगले 100 degree है तो कौन B C कमान एक्स कमान कितना होगा इस line को आप आप आगे गिश्ट लिए ये parallel है यह parallel है आपका और इस line को यहां से मिलाए ठीक है यहां सब एक line यहां पर देख लिए कि ऐसे होगा है ठीक है हमको आपको क्या करना है कि कि एक line है ठीक है आप देखें किक सीडी यह आपको शीностью मिले को होगा आपको कि T ठीक है अंसर कितना जगा आपको 40 हो जाएगा कि तोनों कुनों का योग मतला सभी कुनों का योग 180 हो चाहिए इसका अंसर कितना आपको 40 जाएगा अगरा पूशन देखिए यह वी समानतर C D यहां पर एंगल दिया हुआ है तो आपको X का मन पूछा कितना हो बीच एक लायन आम घिच लिजेसे करके जिए हुआ ये 55 होगा दिये कितना हो आपको 55 होगा ठीक है एक अंतर कुण से यह 35 को दिये कितना हो पैठिस होगा एक्स का मन पुछा दोनों को चूड दोड़ जो जीए 5510 63910 एक 110 अब का अंसर हो जाएगा 5510 63910 तो ही हो जाएगा आपको option number क क्या हो जाएगा आपको next question देखें क्या है कि दिये के चीतर में AB LM के समांतर है कौन एक का मन किता होगा ये एंगिल के लिए देखें क्या निकाल ना होगा एक ठोटा सा यहां पे लाइन गेज देते हैं दोस्तों कि देखें , यह इंगिल आपका सी बीकितना होगा टूटल कितना होता हो गया ब्राबर बीच में एक लस्टा में गिच लिए यह भी पैरलल हो गया जब यह 250 लएगर बेसे ही उसे कि लाईंत इसा प्लसी हो мед दोस्तों आको पता है कि पूरे जो सर्क्रील पने गा ऊसे सब्सक्रील कके कुणों कीतना होता है तो ऊंको यह एंगल कितना होगा 360 में आपको B plus C आपको गटा देना है तो 360 को हम लिख सकते हैं टूपाई 2 पाई मैनस B plus C आपका आंसर हो जाएगा निए जिए कहां पर या तोडता हो जाएगा है कि पाइम मेंनस भी मैंनस सी आपका आंसर हो जाएगा नेश्क कोशन देखी में नेश्क कोशन है कि A B समानतर सी दी मतलड़ यह लान समानतर है कौन X O Y का मान कितना होगा एक्स ओ वाई का मान कितना होगा चलिए देखते हैं कितना होता है दोस्तों आप देखें जब यह 125 होगा दोस्तों यह कितना होगा चीक है यह कितना होगा दोस्तों चुकि आपका यह 35 है यह कितना हो जाएगा आपको 35 हो जाएगा पता होगा आपको होना चाहिए एंकांतर कितना होगा चुक्ती यह एंगिल कोनों का यह कितना ँटीन होता है यह फाशी मेंאני आकषोचीज घठा यह चुझ ओगिसे ऑच्छीज होगाए 85 कि यह यह कितना हो गया 35 गया फूछा इसी का मान कितना होका 55 कितना हो थीट होगा आपका जहाएक 10 so को हो जायगा की चैनल मिकी के ये समांतार है तो ए डिगरी प्लस बी का मुझा उर्म कितना होता है। एकांतर पूर्ण बराबर होता है, तो A प्लस B कितना होगा, तो A प्लस B कमान पहले से दिया है, पहले से 42, आंसर कितना हो जाएगा आपको 45 हो जाएगा, आपको C हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा, हमें कमेंट के मातर में से बता ही, पसंद आपको ये से जूड़ कीजिएगा, मिलते हैं अगली वीडियो को साथ, थैंक्स को बाची,